Sangeet Dhara S P W, Sangeet Pravah world का अपना खुद का मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए अभी। एंड्रॉयड, आईओएस और डेस्कटॉप तीनों पे अवेलेबल है और घर बैठे सीखिए वीडियो कॉल पर संगीत। आज मैं आपको अलंकारों पर कुछ चीज़ आपको मैं बताना चाहूँगा, क्योंकि I hope अलंकार हम सब गाते हैं और बिगिनर भी गाता है, इंटरमीडिएट कोई स्टूडेंट हो या एडवांस्ड आगे भी सीख चुका है तो वो भी गाता ही है अलंकार। तो आज हम अलंकारों को गाने का ढंग थोड़ा समझेंगे कि किस तरह से हमें गाने चाहिए, क्योंकि हम तालें भी सीखते हैं, है ना। आप पिछली क्लासेस में तालें भी सीख चुके हैं और रेगुलर जो जुड़े हुए हैं वो भी सीख ही रहे हैं तालें। तो आपको मालूम है कि तालों में एक खंड होता है, एक छंद होता है, यानी डिवीज़न होता है प्रॉपर। अगर उस प्रॉपर डिवीज़न से चला जाए तो हमें जो आ, क्या बोलते हैं, तालों का असली जो रस है या आनंद कहें वो आएगा, है ना। जैसे मैं हमने Sangeet Pravah World के चैनल पे भी बताया ही है चीज़ें कि दादरा अगर आपने बोली है तो दादरा धा धिन ना धा तिन ना, है ना, इस वज़न से अगर बोली जाए तो प्रॉपर होती है, ना कि धा धिन ना धा तिन ना, ये एकदम फ्लैट सपाट इसको ना बोलें, इसमें वज़न दे के बोलें तो इसका अर्थ निकलता है, इसके मीनिंग क्लियर होते हैं। जैसा कि हमेशा बोला गया है, ये चीज़ भाषा के लिए भी आती है कि जहाँ जिस वर्ड पे आपने एम्फेसिस दिया है उस वर्ड से मीनिंग क्लियर होता है, है ना। उसी में अगर आपने बोला है कि मे आई कम इन, तो उसमें आप मे पे स्ट्रेस देते हैं क्योंकि उसका मीनिंग है रिक्वेस्ट आप किसी से कर रहे हैं, है ना। तो मे आई कम इन आप बोलेंगे तो उसमें रिक्वेस्ट आएगी, है ना। अगर आप ये बोलते हैं मे आई कम इन, तो उसका मतलब है आप अपने बारे में पूछना चाह रहे हैं कि मैं अंदर आऊँ क्या, है ना। तो हर वर्ड पे जैसे कि जैसे जैसे स्ट्रेस अगर आप देते हैं तो मीनिंग बदलता है और पॉजेस से मीनिंग बदलता है। जैसे कि बहुत छोटा सा एग्जांपल है, मैं हर हर बार देता हूँ कि अगर मैंने बोला है कि रुको मत जाओ, ये तीन शब्द हैं, तीन वर्ड्स हैं, रुको मत जाओ, तो अगर मैं अलग अलग पॉजेस से बोलूँ तो इसकी मीनिंग बदल जाते हैं। अगर मैं बोलता हूँ रुको मत जाओ तो मैं कहना चाह रहा हूँ कि आप यहाँ रुक जाइए, और अगर मैं कहता हूँ रुको मत जाओ तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप यहाँ से जा सकते हैं। तो जिस प्रकार से पॉज देने से मीनिंग में परिवर्तन आया है, उसी प्रकार से स्ट्रेस देने से, एम्फेसिस देने से भी मीनिंग में परिवर्तन आता है। अगर आपने दादरा बोली है तो धा धिन ना धा तिन ना ये बोलेंगे तो दादरा है, वरना वो सिंपल सी छह मात्राएं हैं, ठीक है। तो अगर दादरा को परिभाषित करना है, दादरा को डिफाइन करना है, so you have to emphasis, you have to lay emphasis on first and fourth beat. आप चौथ एक पहली और चौथी मात्रा पर अगर वजन देंगे तो दादरा बनती है। इसी तरह से बाकी तालें भी हैं, ठीक है। तो यही चीज़ हम अलंकारों पर भी अप्लाई करते हैं और वज़न के अनुसार जब हम अलंकार गाते हैं तब जाके उनका असर होता है। जैसे कहते हैं ना भाई, अलंकार गाने से गले में हरकतें मुर्कियां आती हैं, तो अलंकार गाने से नहीं आती हैं, अलंकारों को एक ढंग है उसमें गाने से हरकतें मुर्कियां आती हैं। वरना तो जीवन भर आप अलंकार गाते रहिए, आपके गले में बल नहीं आएगा। बल यानी एक फोर्स होता है, पकड़ होती है जो नहीं आएगा। जैसे कि मैं फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको गा के दिखाता हूँ, एक छोटी सी तान मैं आपको अभी गा के दिखाऊंगा, आप देखिएगा कि उसमें एक बल है, उसमें एक वजन है जिससे कि हरकतें और मुर्कियां आ रही हैं।
<clears throat> रे ना ना रे ना ना हे री आली पिया बिना सखी री आली पिया बिना सखी आ ए री आली आ ए री। तो आपने इसमें देखा मैं बल देकर, वजन देकर उस तान को गा रहा हूं। इसी को अगर मैं मैं बिना वजन से गाऊं तो ये तान बहुत सिंपल है। आ, इस तरह से भी ये तान गाई जा सकती है, मगर इसमें वो मज़ा नहीं है, इसमें वो आकर्षण नहीं है, इसमें वो बात नहीं है, है ना। इसमें वो बात कब आई? जब इसमें वज़न आया। अब यही चीज़ आपके अलंकारों में भी आती है, ठीक है। ये मैं बेसिक के लिए ही बता रहा हूँ एकदम, जो, और ये उनके लिए भी है जो अलंकार कभी और से भी गाते आ रहे हैं हमेशा से, क्योंकि अब तक तो गाते आ रहे हैं लेकिन उस उसमें उनको एक तरीका, एक ढंग जो है वो सुधारने की ज़रूरत है, वो वज़न देने की ज़रूरत है, तभी जाके, क्योंकि सभी लोगों का ये सवाल होता है कि गले में खटके मुर्कियाँ जो हरकतें कैसे आएंगी, तो उसका यही इकलौता इलाज है कि खटका, एक आंदोलन, एक वज़न, एक स्ट्रोक देकर अगर आप अलंकार गाते हैं तभी जाके आपके गले में वो बात आएगी और बैलेंस्ड आएगी। मैं इसीलिए ये कहता हूं कि बैलेंस्ड आनी चाहिए, यानी वो हरकत आप लेना चाहें तो लें, है ना, और जितनी लेना चाहें उतनी लें, और जिस लय में लेना चाहें उस लय में लें। वो हरकत आपकी बेलय नहीं हो, ऐसा नहीं हो कि वो अनकंट्रोलेबल हरकत है कि कांप रही है आवाज़, कंपन नहीं होना चाहिए। अगर कंपन हो रहा है इसका मतलब वो बेलय है, लेकिन अगर उसे लय में लेना है तो किस तरह से करना होगा वो मैं आपको बताता हूं अभी। आ, अब अलंकार हम गा रहे हैं तो सीधा सीधा अलंकार गाते हैं। आ गा मा पा धा नी सा, ये मैं पहली काली से कल्याण थाट में गा रहा हूं, ठीक है। नी रे गा मा पा धा नी सा, सा नी धा पा मा गा रे सा। फिर इसी को आप आकार में भी गाते हैं, उमूमन आप भैरव थाट में सवेरे करते हैं। टेक्निक समझ लीजिए, थाट आप अपने हिसाब से चुन सकते हैं। जब सवेरे करेंगे तो भैरव में करेंगे, शाम में करेंगे तो कल्याण में करेंगे। आ, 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 तो आप महसूस कर सकते हैं एक झटका मैं दे रहा हूं, एक स्ट्रोक मैं दे रहा हूं जो मेरे गले से निकल रहा है, ठीक है। इसी को मैं इस तरह से भी गा सकता था। आ, बहाव की तरह, एक दरिया जैसे बहता है, नदी जैसे बहती है, उस तरह से मैंने गा दिया, ए ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। लेकिन हमें दरिया की तरह नहीं, सीढ़ियों की तरह चलना है, है ना। जैसे हम सीढ़ी चढ़ते हैं, एक एक सीढ़ी चढ़ते हैं तो हर सीढ़ी अलग अलग है, एक स्टेप है, एक उसका मापदंड है कि एक सीढ़ी इतनी बड़ी तो दूसरी भी इतनी बड़ी, तो एक लय उसमें होती है, है ना। दरिया तो उसका कोई लिमिट थोड़ी है, नदी की कोई लिमिट नहीं है भाई, वो किधर भी मुड़ सकती है, कैसे भी चल सकती है, उसकी कोई गति निश्चित नहीं है, है ना। हमें उस तरह से नहीं गाना है, हमें खटके के साथ गाना है। तो हर सुर पे आप देखेंगे एक स्ट्रोक मैं दूंगा। स्ट्रोक देने का मतलब एक फोर्सफुली आप गले से उसमें एक स्ट्रोक देंगे, ठीक है, मतलब एक एक आंदोलन देंगे, वहां पे गले को हिलाएंगे, ठीक है। ये बेसिक के लिए, जब से आप गाते हैं, रियाज करते हैं, शुरू से करते हैं, ऐसे ही करेंगे तो गले में वो जगह पैदा होगी, जिसको कहते हैं ना गले में जगह है इसके हरकत मुर्की लेने की, यानी वो गले में खटके हैं आपके बेसिकली, ठीक है। वो आंदोलन है, वो स्ट्रोक है, ठीक है। अब आकार में करेंगे तो इसको आप ला सकते हैं, और सुर में भी करेंगे तब भी वो खटके आएंगे, ठीक है। अब कैसे बेसिकली कैसे हो रहा है इसको करने के लिए, देखिए हम बचपन में जब गाया करते थे, ग्रुप में गाया करते थे, तो पिताजी हमें एक बहुत छोटी सी एक्सरसाइज बोला करते थे कि करो तो खटका आ जाएगा, कि अपना ये जो राइट हैंड है या लेफ्ट हैंड है या दोनों हाथ हैं, इसको आप ऐसे हिलाते रहो साथ में। इससे क्या होगा, आपके शरीर में एक एक क्या बोलते हैं आंदोलन खुद ब खुद बन रहा है, शारीरिक आंदोलन बन रहा है। तो क्या होगा, थोड़ा छाती आपकी हिलती है, बॉडी अंदर से हिलती है, तो क्या होता है, आ आ आ आ आ, आप देख रहे हैं, मैं अगर सीधा सीधा बोलता रहूँ आ, अब इसमें अगर मैं बॉडी मूवमेंट करूंगा तो अगर स्ट्रोक फुली करूंगा तो आप देखेंगे अपने आप मेरे बॉडी में एक एक झटका पैदा होगा, है ना। आ, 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 ये आप खुद ब खुद अभी करके देखिए। आप एक तो सीधा सीधा आ बोलिए आ, और फिर अपने हाथ को थोड़ा सा फोर्सफुली झटकिए, तो आपके शरीर में एक जाहिर सी बात है, है ना, कि एक झड़प होगी तो आ, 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 बस यही चीज़ अब हमें सुर में करनी है, है ना। ये चीज़ तो बेसुरी है, क्योंकि वो जो जैसी झटका आता है तो वो सुर में नहीं आ रहा है, है ना, वो बेसुरा झटका आ रहा है, है ना, वो ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है। लेकिन यही चीज़ हमें सुर में करनी है। कैसे होगा? आ, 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 उसी सुर पर है, आ, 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 ऐसा नहीं है बेसुरा नहीं है, जो सुर लिया है उसी सुर पे आपको वो झटका देना है। मा, है ना, मेरे साथ साथ में आप गा, गा, गा सकते हैं इसको। सा, एक तो है कि आप उस आंदोलन को न दिखाएं तो चार मात्राएं ऐसे निकल जाती हैं, सा और एक सा। तो अगर गले से नहीं आता है तो शुरुआत में ये एक एक्सरसाइज है, ये एक, एक छोटी सी तकनीक है कि अपने हाथ को स्ट्रोक दीजिए, शरीर में हल्का सा झटका पैदा कीजिए तो वो गले में भी आ जाएगा, लेकिन उतना ही जिसमें वो सुर न बिखरे, है ना। इस झटके का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि वो बेसुरा हो जाए, ठीक है। ये बेसिक एक एक अलंकार में आप अप्लाई करेंगे तो धीरे धीरे बात बनेगी। कैसे? आ, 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 है ना। और जाहिर बात है एक दिन में नहीं आएगा, पहले ही बता दूं, धीमे धीमे ये परिवर्तन गले में आता है, जगह धीरे धीरे बनती है गले में, ठीक है। पहले दिन हो सकता है वो स्ट्रोक बराबर नहीं लगे, लेकिन धीमा धीमा लगेगा। पावरफुल पावर जो है, आप देख रहे हैं झड़प होती है गायकी में, है ना। जब मैंने ये तान ली, आ, ठीक है, तो ये तो बड़ी हल्की तान है, लेकिन अगर इसमें एक झड़प होगी तो कैसे आएगी? आ, आप देख रहे हैं मैंने खटके इसमें दिखा दिए, जो खंड थे वो मैंने दिखा दिए, है ना, आपको मालूम चल गया। और इसी से आनंद पैदा होगा। कैसे होगा वो आनंद पैदा होगा? तब जब आपके अंदर समझ होगी। अगर आपके अंदर लय ताल की समझ नहीं है तो मेरी ये तान आपको सिर्फ चिल्लाहट नजर आएगी, आपको शोर नजर आएगा कि ये मैं क्या कर रहा हूँ, वाह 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 करके, है ना। इसका आनंद आपको तभी आ सकता है जब आपके अंदर एक लय चल रही होगी। लय चल रही है धा दिन दिन दा दा दिन दिन दा, और इसके विपरीत मेरी पूरी तान जा रही है। अगर इसके अनुकूल चलेगी तो कैसी हो जाएगी? हाँ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, हाँ, ऐसा लग रहा है ये एकदम अनुकूल चल रही है ना, एकदम बराबर इसके साथ चल रही है। लेकिन अब देखिए ये यही सेम तान ये इसके विपरीत हो जाएगी। कैसे? हाँ, कैसे हुई? सिर्फ वजन देने से और कुछ नहीं। वही दादरा की दो गुण अगर आप बिना वजन दिए करेंगे तो बड़ी आसान है, कहरवा की तिगुन बड़ी आसान है, लेकिन जैसे ही ताल का खंड विभाजन और छंद का ख्याल रख के किया तो मुश्किल आ जाती है, इवन छह मात्रा की दो गुण करने में भी। क्यों? क्योंकि वो जाती है धा धिन धा धिन ना धा तिन ना धा धिन ना धा तिन ना धा धिन ना धा तिन ना। ऑफ में वजन गया, यानी ताली के विपरीत गया, यानी विरोधाभास, यानी अपोज। जैसे ही कोई चीज अपोज होती है, जैसा हम चाह रहे हैं वैसी नहीं होती है, तो तकलीफ होती है, है ना। लेकिन संगीत में वहां आनंद पैदा होता है। क्यों? क्योंकि आपको समझ आ रही है, अरे यार ये क्या बात है, है ना, ये विपरीत जा रहा और ये आगे आके मिलेगा, उसका मजा है, जिसको कहते हैं सम का आनंद। जब सम आता है तब आनंद आता है। कैसे? सम का मतलब क्या होता है? सम मतलब समान। आप और ताल जब एक ही स्थिति में आ जाएं तो सम कहते हैं, और उसको समान होने के लिए विपरीत होना जरूरी है। समान समान चल के सम पे आने में मजा नहीं आता है, विपरीत जाके सम पे आने में आनंद आता है। सम का आनंद ही उधर है, है ना। अगर आप समान समान चलते रहे, बीट टू बीट चलते रहे, तो सम आ भी जाएगा, आपको खबर भी नहीं पड़ेगी कि कब सम आ गया और कब निकल गया, और मजा नहीं आया आपको आनंद। जिस जो, जो आप देखते हैं जब गा, गाने वाले बजाने वाले सम पे झूम उठते हैं कि अरे वाह क्या बात है, उनके अंदर से आह और वाह निकल उठती है। तो वो कैसे निकलती है? क्योंकि वो विपरीत चलते चलते समान हुए हैं। अगर बीट टू बीट चल रहे हैं तो आप तो देख रहे हैं रोबोट की तरह बच्चा गा रहा है सामने वाला, तो वो वो गा रहा है, वो सम भी आ गया, उसको कुछ पता भी नहीं पड़ा, ठीक है। अगर मैं ये लाइन ऐसे ही गा दूं, <clears throat> रे आली। सम कब आया ना आपको मालूम चला ना मुझे मालूम चला, तो सम का आनंद कहाँ आया? सम का आनंद उसके विपरीत जाके फिर समान होने में है। हे रे आली आ ए री, तब जाके आया सम। और ये पूरी की पूरी तान मेरी ताल के ऑपोजिट चलती रही। तबले वाले को भी बजाने में मजा आया कि हाँ हाँ हाँ, ये जो विपरीत जाके भी आपको टिके रहना, उसमें मजा आता है, है ना। इसको मैं जिंदगी के साथ हमेशा एग्जाम्पल देके बताता ही हूं कि भाई आपकी लाइफ में प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी तो मजा कैसे आएगा? अगर दुख या गम नहीं होंगे, मुश्किलें नहीं होगी तो मजा कैसे आएगा? सब सीधा सीधा चलता रहा, जो चाहा वो मिला, फिर क्या फायदा? जो सोचा वो किया, फिर क्या फायदा, है ना। आपने सोचा मुझे ये करना है और ये मुझे चाहिए, आपको तुरंत मिल गया, उसकी वैल्यू नहीं, उसमें मजा नहीं। जैसे अड़चने आती हैं और फिर उन अड़चनों से बीत कर हम जब सम पे आते हैं, यानी जब सब समान, हम सब सब सही हो जाता है, तभी तो मजा आता है, तभी तो याद करते हैं अरे यार वो क्या टाइम था, कैसे गुजारे यार वो दिन, है ना, तभी तो मजा आता है। तो वही चीज यहां भी होती है, जब वो विपरीत जाएगा फिर जब सम आएगा उसका आनंद आता है। और ये कब आता है? विपरीत कैसे जाकर टिकना। विपरीत जाना ये नहीं कि उसमें बह जाना, विपरीत चलते हुए भी टिके रहना, उसे ही जिंदगी का हुनर कहते हैं, उसे ही संगीत का हुनर कहते हैं, है ना। तो दोनों हुनर आने चाहिए आपको, ठीक है। तो खैर दूसरे हुनर की जिम्मेदारी तो मैं नहीं ले सकता कि आपको आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन संगीत की मैं ज़रूर ले सकता हूँ, वो मैं आपको ज़रूर चीज़ें बता सकता हूँ कि कैसे आना है, है ना। ज़िंदगी में कैसे टिकना है, कैसे नहीं टिकना है, वो मेरी उम्र नहीं है ना उतना तजर्बा है कि मैं आपको सिखाऊँ या बताऊँ। पर हाँ, संगीत में ज़रूर मैंने जो जो चीज़ें जानी हैं कि विपरीत जाते हुए भी कैसे टिकना है, वो मैं ज़रूर आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, साझा कर सकता हूँ। और मेरे ख्याल से ये चीज़ें अगर आपको आ गई तो वो लाइफ में भी अपने आप अप्लाई हो ही जाएंगी, ऑटोमेटिकली आपके नेचर में वो उतर ही जाएंगी। इसी तरह संगीत काम करता है, आपके नेचर से वो कुछ लेता है और आपके नेचर को वो कुछ देता है, है ना। इतना प्राकृतिक ये विषय हमारा है, ठीक है। तो कैसे आया वो खंड? आपने गले में एक एक स्ट्रोक दिया, आ, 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 ठीक है। मैं थोड़ा सा स्केल नीचे कर लेता हूं ताकि आप सभी लोग गा पाएं। पहली काली से जो महिलाएं हैं या छोटे बच्चे हैं वो नहीं गा पाएंगे। साढ़े पाँच में लगा रहा हूं यहाँ पे, साढ़े पाँच से आप सभी लोग गा पाएंगे। कल्याण थाट हम गा रहे हैं क्योंकि समय वही हो रहा है। हो सकता है कुछ लोग बाहर से जुड़े हों तो उनके वहाँ समय वो नहीं हो रहा हो, है ना, लेकिन ज़्यादातर लोग यहाँ इंडिया के हैं तो वही समय है, इसीलिए मैं कल्याण थाट ही चुना है मैंने। नी रे ग म प म रे ग रे नि ध सा। अब मैं एक बार सरगम में गाऊंगा, उसके बाद उसे आकार में गाऊंगा। आप पहले सुनेंगे फिर रिपीट करेंगे। नी रे ग म प ध नी सा सा नी ध प म ग रे सा। आ आ आ ठीक है, कोशिश कर सकते हैं पहले एक एक सुर पे खटका दीजिए, है ना, सिर्फ सा का खटके की रियाज कीजिए। आ, और जैसे कि मैंने बताया कि अगर नेचुरली नहीं आ रहा है तो शारीरिक जो झटका है वो दीजिए, तो गले में वो खटका फिर भी आ जाए। ठीक है, हाथ अपना हिला के हल्का सा शरीर में झटका आना चाहिए, महसूस करिए आप, लेकिन इतना भी नहीं आए कि वो सुर बिखर जाए, उसका ख्याल रखिएगा। आ, है ना, ये जेस्चर्स बहुत काम करते हैं। जिनको लगता है कि भाई ये गाने वाले नाच नाच के क्यों गाते हैं, तो ऐसा नहीं है कि उनको डांस करने का शौक होता है या क्लासिकल गायक ये जो गा रहे हैं इनको ऐसे मज़ा आ रहा है स्टेज पे, पर ये हेल्प होती है इन जेस्चर्स के, है ना, कि वो किस तरह से बैठे हैं, उनकी बॉडी मूवमेंट, उनकी बॉडी पॉस्चर, उनका हैंड मूवमेंट्स, उनके जेस्चर, ये सारे जो हैं गायकी में मदद करते हैं, है ना। ये उनके अंग भाव जो हैं उनकी गायकी में वो चीज़ लाते हैं, है ना। अगर वो हाथ इधर से उधर ले जा रहे हैं तो उसका अर्थ है, वो निरर्थक नहीं है। ये मैंने हमेशा बोला है कि अगर आप आप क्लासिकल गायकों को नोट करेंगे और जो समझदार हैं उनको नोट करेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि उनका हाथ किसी वजह से उधर गया है। ये हाथ सप्तक अनुसार चलता है। अगर आपका सुर जो है, अगर आप यहाँ हैं तो आपके हाथ इस तरह चलते हैं, जैसे ही आप तार सप्तक में जाते हैं आपका ये हाथ निकलता है ऊपर, और जैसे ही खरज में मंद्र में जाते हैं तो ये हाथ उठता है, है ना। और अगर एक ही हाथ यूज़ कर रहे हो तो ये और ये ये परिवर्तन होता है, आप देखें, है ना, ये गायकी होती है। अब जैसे मैं गाऊंगा आ र ना ना रे द ना त ना ना री ना, ये पूरा जो स्केच बना देते हैं, एक एक गायक गाते गाते पूरी पूरी चित्रकारी करता है, है ना। आ ना ना रे ना, है ना। ऐसा नहीं कि मैं फजूल ऐसे ही बस यूं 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 ऐसे बाबाओं की तरह हाथ हिला रहा हूँ, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। इस इन इन हाथों को हिलाने का एक रीज़न होता है, कारण होता है। तो जो लोग क्या होते हैं ना, इमिटेट करते हैं ना, जो आ, बच्चे हैं अभी सीखना शुरू किया, बिगिनर है, तो वो भी ऐसे हाथ हाथ हिलाते हैं, उनको लगता है ऐसे ही क्लासिकल गायकी होती है, है ना। तो उस हाथ हिलाने का रीज़न है, आप उसे अनुसार हिलाएं तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। उसी प्रकार से ये जो जेस्चर है ये आपको मदद करेगा गाने में। आप देखिए, आप जब भीमसेन जोशी साहब की गायकी देखेंगे, भारत रत्न है वो, ठीक है, पंडित जी, उनकी अगर आप गायकी देखेंगे वो एक जगह बैठ के गा नहीं पाते हैं, उनको चार माइक लगते हैं, ठीक है, एक दो यहां लगे हैं, दो यहां लगे हैं। वो इंसान जब एक तान लेता है ना तो नीचे झुकता है, वहां से उठ के ऊपर उनकी तान निकलती है, है ना। और अजीबोगरीब हरकतें करते हैं वो, कभी तान लेते लेते उधर देखने लग जाएंगे, माइक यहाँ है, इसीलिए उनको चार माइक लगते हैं कि एक माइक यहाँ, एक यहाँ है, दो सामने, क्योंकि वो इंसान एक ऐसे बुत बन के बैठ के नहीं गाएगा आपके सामने। क्यों? Because these things help, है ना, क्योंकि वो शारीरिक काम है ना, इतना वजन का काम है, भारी काम है, ऐसे बैठे बैठे वाला काम ही नहीं है कि मैं ऐसे ही ऐसे नहीं गाएंगे वो, है ना। उनको अगर गाना है तो आ, आ, ये वजन जब वो देते हैं ना, उनकी जो ताने जाती हैं झड़प की, है ना, और एक सांस में पूरी वो आधा सप्तक, तीन दो दो ढाई सप्तक कवर कर जाते हैं, और कम कम से कम दो तीन आवर्तन की उनकी तान चल रही है, तो उसके लिए शरीर में बल चाहिए। इसीलिए कहते हैं कि भाई व्यायाम भी होता है इसमें, प्राणायाम भी होता है, पूरी वर्जिश होती है, यानी एक्सरसाइज होती है, तब जाके शरीर में जब तक दम नहीं है आप गा नहीं पाएंगे, है ना। गाने वाले की भाई डाइट अच्छी होती है, खाना पीना उसका वजनदार है, तभी तो वजन से गायकी हो पाएगी, वरना वजन से गायकी हो नहीं पाएगी, है ना। अगर आप उनका शारीरिक आकार नोट करें तो उनकी छाती बहुत चौड़ी है, है ना, भीमसेन जोशी साहब की। मैं उनका एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि बड़ी वजनदार गायकी वो करते हैं। उनसे पहले आप एग्जाम्पल्स ले लीजिए बड़े गुलाम अली खान साहब, उनका शरीर देखिए कितना बड़ा था, है ना। क्यों? क्योंकि वो सब खाते पीते थे, बहुत दो दो तीन तीन किलो घी खाते पीते थे और ये सब करते थे। और मतलब उनकी तो किस्से कहानियाँ बहुत मशहूर हैं कि वो जब ज्ञान बाबू के यहाँ जाते थे, यानी कलकत्ता में ज्ञान प्रकाश घोष साहब के यहाँ जब वो जाते थे, तो वहीं वहाँ अगर वो रुक रहे हैं तो उनकी रोटी से घी टपकता था, इतना घी वो लगाते थे, यानी पूरी रोटी ऐसे घी में डुबो के, है ना। हम तो इतनी तो रोटी भी नहीं खाते, मुश्किल से पतली पतली खाते हैं, वो मोटी मोटी रोटियां खाते थे, उसमें भी घी डुबो डुबो के। तो ये सारी चीज़ें क्यों करते हैं? क्योंकि उनको शरीर में भी ताकत चाहिए, वर्जिश करते हैं, दंड बैठक लगाते हैं, शरीर में ताकत चाहिए, है ना, तभी उसका इस्तेमाल हो रहा है और वही गायकी में भी आ रहा है, ठीक है। अगर आप सीधे सीधे बुत बन के गाएंगे तो आपकी गायकी में वजन भी नहीं है, है ना। खैर ठीक है, ये बात अलग है कि शास्त्रीय संगीत के अनुसार ये सारी चीज़ें अंग भाव में अगर आती हैं तो ये आ, मना कर रखा है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि गाते गाते आपकी आंखें बंद नहीं होनी चाहिए, गाते गाते आपका चेहरा नहीं बिगड़ना चाहिए, है ना, आपका बॉडी पोस्चर नहीं बिगड़ना चाहिए, हाव भाव नहीं बिगड़ने चाहिए। ये इसीलिए कह रखा है क्योंकि वो उस अंग से, वो वो क्लासिकल संगीत के अंग से नहीं कहा है, वो प्रस्तुति अंग से कहा है। जो लोग ये कहते हैं, जो गायकों के गुण अवगुण जो लिखे हुए हैं ना किताबों में, आप लोग बोलेंगे कि भाई वहाँ तो लिखा है कि मुंह नहीं बिगड़ना चाहिए, वहाँ तो लिखा है कि आंख बंद करके आप गाना नहीं गा सकते, है ना, वहाँ तो लिखा है कि आप ऐसे नाच नूच के गाना नहीं गा सकते, आपको सीधा सीधा प्रस्तुत, तो वो प्रस्तुति के लिए है, गायकी के लिए नहीं है, है ना। एस्थेटिक्स संगीत में होते हैं कुछ अपने आ, अच्छा लगना चाहिए जब आप परफॉर्म कर रहे हैं। तो जाहिर बात है कि भीमसेन जोशी जी को ऐसा देखकर किसी को अच्छा नहीं लगता है, है ना, कि यार ऐसी क्यों वो शक्ल बिगाड़ रहे हैं, मुंह बिगाड़ बिगाड़ के गा रहे हैं, है ना, तो किसको आनंद आएगा। नुसरत फ़तेह अली खान साहब को अगर आप देखें, वो ऐसे ऐसे मुंह बिगाड़ के ऐसे ऐसे हाथ हाथ यूं करके गाते हैं, किसको आनंद आएगा ऐसी अजीबो गरीब स्थिति देखकर। पर वो इतना मग्न होते हैं उसमें कि उनको नहीं फ़र्क पड़ता कि मैं प्रस्तुति दे रहा हूँ या मैं मेरे सामने ऑडियंस बैठी है, because वो स्वानंद के लिए गा रहे हैं, खुद के आनंद के लिए गा रहे हैं। वो जब गाते हैं उनको खुद को अच्छा लगता है, और बट ऑफ कोर्स फिर ऑडियंस को अच्छा लगना ही है, है ना। वो देख कैसा रहा है वो मानी नहीं रखता है, ठीक है। आप देखते होंगे ना भाई, एस्थेटिक्स होते हैं, संगीतकार जो होते हैं, कलाकार जब प्रस्तुति देते हैं, स्टेज पे चढ़ते हैं तो अच्छा तैयार होते हैं, कुर्ता पजामा पहनते हैं, और बाकायदा जब तबले वाले बैठते हैं या सितार वाले बैठते हैं तो अपने वो गोद में शॉल रखते हैं ताकि उनके पाँव ना दिखें, है ना। तो ये कुछ एस्थेटिक्स भी होते हैं संगीत में, खैर उनका भी ख्याल रखना ही होता है, लेकिन सर्वोपरि तो गायकी है, सर्वोपरि तो संगीत है, बाकी एस्थेटिक्स और ये सब जो चीज़ें हैं ये दूसरों के लिए है, है ना। तो उस सब का अगर आप पहले ख्याल रखेंगे और अपनी गायकी को आ, क्या बोलते हैं सेक्रीफाइस करेंगे तो वो बात नहीं है, है ना, तो वो गलत हो जाएगा, ठीक है। <clears throat> तो स्ट्रोक का ख्याल रखिए और पहले वज़न हाथ से ले आइए, है ना। लेके देखिए, एक ही सुर पे आंदोलन लाइए, साढ़े पाँच का सुर है। <clears throat> बोलते बोलते गायकी करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, गला you know बैठ जाता है, आप बोलते बोलते गा नहीं सकते हो, पर ठीक है, अब क्लास है तो ऐसे ही करनी पड़ेगी, ठीक है, कोशिश करते हैं। <clears throat> साढ़े पाँच का सुर है, आप आप में से जिनके पास अवेलेबिलिटी है अपना तानपुरा लगा लीजिए साढ़े पाँच पे, है ना। आ आ आ आ है ना, इस तरह से करेंगे। <clears throat> Practically अभी मैं ज़्यादा नहीं करा रहा हूँ यहाँ पे, <clears throat> पर इस तरह से करेंगे तो गले में धीरे धीरे वो खटके जो हैं बैठ जाएंगे। शरीर में झटके आते हैं तो गले में खटके बैठते हैं, इस चीज़ का ख्याल रखिएगा। तो ये चीज़ करेंगे। अब इसी में धीरे धीरे स्पीड बढ़ेगी तो अपने आप आप देख रहे हैं वो बल आ जाएगा, वो वज़न आ जाएगा। आ, इसी में धीरे धीरे गति बनेगी तो है ना, चीज़ वही है। धीरे धीरे उसी चीज़ को धीमा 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 करोगे, रियाज करते रहोगे, गति बनाते रहोगे, अपने आप ये <clears throat> ऐसे गले चलने लग जाएंगे। फिर आ ना आ ना, ये जो हल्की मुर्कियां हैं ये भी गले में आ जाएंगी, क्योंकि जगह बन जाएगी ना तो अपने आप आ जाएगी। अब खाली गले में आ जाने से कुछ नहीं होता है, जहन में भी शऊर होना चाहिए कि कहाँ लेनी है, कैसे लेनी है, उसकी अक्ल होनी चाहिए, उसका सलीका होना चाहिए कि इस जगह चाहिए, इस जगह नहीं चाहिए, ठीक है। वॉइस पर कंट्रोल होना चाहिए, सिर्फ ऐसा नहीं कि गले में कंपन ही कंपन बैठ गया, वजन ही वजन बैठ गया है। अब इसी तान को मैंने आपको दोनों तरीके से गा के दिखाया, जब ऐसा चाहिए तो ऐसा गाया और ऐसे भी गा दिया। तो ये Vocal डायनेमिक्स होते हैं कि वॉइस आपकी कैसी निकल रही, कितने वजन से निकल रही, किस लाउडनेस से निकल रही है, है ना, उसकी क्वालिटी क्या है, ये आपके गले पर, ये आपके जहन पर कंट्रोल होना चाहिए। एक तरफ झुकाव नहीं कि मेरा गला तो क्लासिकल वाला है तो ऐसा ही चलता है, है ना, ऐसा नहीं है।
अगर आपको कभी गुलाम अली अंदाज गाना है तो उसमें भी आप गा सकते हैं, या कभी अगर क्लासिकल अंग की कोई चीज़ गाओगे तो भी गा सकते हो। कभी जगजीत साहब जैसा गाओगे या फिल्मी गाने गाने तो वहाँ पे तो ऐसे ही गाना पड़ेगा। वहाँ पे ये वज़न दे दिए तो फिर तो वो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, है ना, क्योंकि ये बड़े हैवी ऑर्नामेंट्स हैं। ये ऑर्नामेंट ही तो है, ये आभूषण है, तो ये हैवी ऑर्नामेंट है। इसको इस तरह से भी मैं अक्सर अक्सर समझाता हूँ कि भाई ये हमारे ट्रेडिशनल ऑर्नामेंट्स हैं। जैसे हम राजस्थान के हैं, ठीक है, तो राजस्थानी जो पोशाक होती है या उसके जो आभूषण होते हैं, जेवर होते हैं, वो बड़े हैवी होते हैं, है ना। या किसी भी रीजन के अगर आप जाएंगे, रीजनल जाएंगे, प्रांतीय जो आभूषण है बड़े हैवी होते हैं हमारे हिंदुस्तान में। अगर वो आप वेस्टर्न अटायर के साथ पहन लें, जीन्स टॉप के साथ, तो कितने अजीब और भद्दे लगेंगे वो आप खुद इमेजिन कर सकते हैं कि अगर किसी ने वो मोटी मोटी चूड़ी, खैर वो आजकल लोग करते भी हैं तो मैं ऐसा नहीं कि उनको जज कर रहा हूँ, बट एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि आ, कैसा अजीब लगेगा, ठीक है। मैं वियर्ड बोलूँगा, ये नहीं बोलूँगा ख़राब लगेगा, पर हाँ अजीब लगेगा कि you know आप वो बड़े हैवी हैवी से चूड़े और कान के इतने बड़े बड़े झुमके और वो गले में जो हार होते हैं इतने हैवी हैवी, और आपने पहन रखा है जीन्स टॉप, तो वो बड़ा अजीब लगेगा अगर आपने शॉर्ट्स पहन रखे हैं, क्रॉप टॉप पहन रखा है और फिर आप ऐसे ऐसे हैवी जो आभूषण है उनको लगा लें। तो ये वही चीज़ हो जाती है कि लाइट गायकी है, उसके साथ आप ऐसी हैवी ताने ले रहे हैं, या फिर आपका जो गमक बहुत ज़्यादा आ रही है वहाँ पे, तो वो अजीब ही लगता है, है ना। तो ये तो जाहिर बात है। अब ये तो वही बात हो गई ना कि हम खा रहे हैं तो इटालियन पास्ता, लेकिन हमने उसमें मिला लिया अपना मिर्ची का अचार, तो वो <laughs> नहीं जमता है ना, वो वो उसका स्वाद जो है बड़ा बेस्वाद हो जाएगा, भद्दा हो जाएगा। तो ये क्योंकि मिर्ची का अचार क्या है, एक एक तरह से स्वाद बढ़ाने के लिए कोई एक चीज़ है, है ना, कि हमारा स्वाद को थोड़ा अच्छा करेगी। तो वो तब अच्छा करेगी जब वो उसके साथ खाई जाए, कि भाई अब रोटी सब्जी के साथ खा रहे हैं या you know किसी और चीज़ के साथ जो इंडियन फूड है उसके साथ खा रहे हैं, तो वो ठीक है। कई बार ये भी होता है कि आप फ्यूजन करते हैं या फिर वहाँ पे आप आ, क्या बोलते हैं, कुछ नया एक्सपेरिमेंट करते हैं तो अच्छा भी लगता है, ऐसा नहीं है, है ना। तो वो भी है ही है, एक्सपेरिमेंट तो अच्छे लगेंगे ही लगेंगे, वो नहीं है। लेकिन उमूमन ऐसा नहीं कर सकते हो आप, है ना, कि भाई ये कर लो कि मेरी गायकी क्योंकि क्लासिकल है तो सबके साथ क्लासिकल गाऊंगा, ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना। आपकी गायकी एक तरह की नहीं होनी चाहिए, वर्सेटाइल होनी चाहिए। और वो वर्सेटाइल तब होगी जब गले के साथ दिमाग भी उतना ही चलेगा, है ना, कि दिमाग कंट्रोल कर रहा है मेरी गायकी को, गायकी मुझे कंट्रोल नहीं कर रही है। मैं चाहूं जब तान लूं, चाहूं तब हरकत लूं, चाहूं तो उस लाइन को सीधा गा दूं, चाहूं तो उसमें हरकत ला दूं, है ना। अब जैसे पिया बिना, है ना, अब इसमें अब मैंने छोटी छोटी हरकत ली, पिया बिना, है ना, हल्का सा यहाँ खटका दिया। अब मैं इसको पिया बिना ऐसे भी गा सकता हूँ, है ना। कंट्रोल आपके पास होना चाहिए, जैसा कंपोजर को चाहिए, जैसा Music डायरेक्टर को चाहिए, या जैसा आप डायरेक्ट कर रहे हैं वैसा उसमें आ जाए। ऐसा नहीं कि वो कंपोजर कह कह के थक गया कि भैया यहाँ नहीं चाहिए मुझे मीण, यहाँ नहीं चाहिए हरकत, पर आपके गले में आई रही है, वो निकले ही जा रही, निकले ही जा रही है ना। मैं लाइव ऐसी चीज़ें देखता हूँ ना कि मेरे खुद के दादा गुरुजी हैं, अब उनके क्लास में और भी स्टूडेंट्स आते हैं, तो वो परेशान हो रहे हैं एक लड़की को बोल बोल के कि भाई यहाँ मीण नहीं चाहिए, वो कह रहे हैं आ, और वो गा रही है आ, इतना झूल झूल के लोच ला ला के, तो वो सिर्फ कह कह के थक गए पर नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि उसका गला तैयार हो चुका है उस तरह से, पर दिमाग तैयार नहीं है उस चीज़ को लगाम, उस चीज़ को कंट्रोल करने में, है ना। तो कंट्रोल भी कीजिए, और वो कंट्रोल तब होगा जब धीरे धीरे उसको आप बारीकी से समझ समझ के गाएंगे, सिर्फ रट के नहीं कि गले में वो हरकत नहीं बैठनी चाहिए कि वो बस याद हो गई है कि वो ऐसी लगती है, है ना, इस लाइन में, ऐसा नहीं। उसकी बारीकी समझिए, उसका खंड समझिए कि वो हरकत में सुर कौन कौन से लग रहे हैं। अब जैसे मैंने आ ना, तो इसको इमिटेट नहीं करना, इसकी नोटेशन समझिए, म आ म ध प आ ना म ध प मा, है ना, इसके नोटेशन समझेंगे तो उतने ही लगाएंगे। ये नहीं कि आ, ये नहीं है आ ना आ म ध प प, वहां पे प पे एक और स्ट्रोक है आ आ, है ना। और फिर वॉइस मॉड्यूलेशन, है ना, साउंड मॉड्यूलेशन होना चाहिए कि किस पे ज्यादा देना है किस पे कम, है ना, वो भी होना चाहिए। जैसे आ ना ए ना, कब मैंने बढ़ा दिया कब कम कर दिया, ये सारे वॉइस कल्चर के अंदर आते हैं, Vocal डायनेमिक्स के अंदर आती है ये सारी चीज़ें, कि आपको उस पर काबू होना चाहिए, कंट्रोल होना चाहिए, ना कि वो आपके गले को काबू करे कि गला तो ऐसा ही चलता है हमारा, है ना, ऐसा नहीं, ठीक है। तो आपने वो अलंकार जब बांट में किए तो कैसा आया गला, आ, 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 ठीक है। अब मैं इसकी कई एक्सरसाइज बताई हुई है कि जैसे तीन ताल आप करते हैं, ठीक है। I am so sorry कि मैं आप सभी के सवाल आज नहीं ले पा रहा हूँ, आप लोग के हैंड रेज हो रहे हैं, लेकिन मैं वन ऑन वन बात नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि एक बात निकल चुकी है, एक टॉपिक निकल चुका है, तो मैं चाह रहा हूँ कि मैं उसी पे कुछ बात करूँ, उसी पे कुछ बताऊँ, वरना हर क्लास में तो हम ये करते ही हैं ना कि भाई हम वन ऑन वन जब बातचीत करते हैं, कुछ सवाल करते हैं, तो वही ले दे के हमारे चार पांच सवाल आते हैं, वॉइस रेंज को लेकर आ जाएंगे, सो रियाज क्या करें, वो सब आ ही जाता है। तो क्या होता है, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं ना वो बोर हो जाते हैं कि भाई हम तो पिछली क्लास में भी आए थे तब भी यही बातें हुई थी, और जो नया स्टूडेंट इस क्लास में आया है उसने तो पूछ लिया, लेकिन पुराना वाला भाई मैं तो बैठा हुआ था ना, तो मैं क्यों इसी सवाल का जवाब दोबारा सुनूं। तो उनके लिए मैं आज कोशिश कर रहा हूँ कि मैं उनके लिए कुछ बोलूँ जो पुराने स्टूडेंट्स हैं, जो रेगुलर स्टूडेंट्स हैं। तो ये एक तरह से बाकियों के लिए एक आ, वो भी हो जाएगा कि चलो मतलब रेगुलर आना पड़ेगा, है ना। नहीं तो नए नए स्टूडेंट्स अगर डेली अगर नया स्टूडेंट आया तो मैं डेली वही बात नहीं बताऊंगा, क्योंकि फिर बाकियों के साथ नाइंसाफ़ी होती है ना। तो आज ये जो चीज़ जा रही है तो पुराने स्टूडेंट्स के लिए जा रही है, वो अपना अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मैं हाँ, तो वो खटके देके आपने गाया, अब यही आप सारे अलंकारों में अप्लाई कीजिए। जैसे सारे ग म प ध नि सा का पहला मैंने बता दिया, फिर दूसरा जाएंगे तो दूसरे को गाना ऐसे नहीं गाना कि आ, है ना, वो खटके का थोड़ा सा फोर्स बढ़ाइए, आ आ, ठीक है। फिर अगर इसको आप बढ़ा देंगे लय तो कैसा आएगा? फुल वजन के साथ आया। तो वो वजन के साथ धीमा धीमा अभ्यास करेंगे। एक जने का सवाल आया था बीच में कि वो जब आकार का रियाज करते हैं तो जॉ लाइन जो है, जॉ जो उनकी है वो हिलती है, यानी ये जबड़ा जो है ये ऐसा होता है आ आ, आ, है ना। तो ये समस्या बहुतों की है और ये बहुत जेन्युइन समस्या है आ, कि ये जो जबड़ा है नीचे वाला ये आगे पीछे होता है या ये दाएं बाएं होता है, तो ये नहीं होना चाहिए। ये भी वही बात है, कंट्रोलेबल होना चाहिए, क्योंकि जबड़े की तानें भी होती हैं, ठीक है, ऐसा नहीं कि जबड़े की तान नहीं होती। तो जब लेने को कहा जाए तभी लो, ऐसा नहीं कि हर तान आपकी वैसी आ रही है, है ना। तो इसका भी ख्याल रखें। नेजल वॉइस जब लगानी तब लगानी है, ऐसा नहीं कि ऑटोमेटिकली आ रही है, है ना। या जबड़े से तान लेनी है तो <clears throat> जब कहा जाए या लेने हो तभी लें, गमक के साथ लेनी है तो बोली जाए तभी लें, ऐसा नहीं कि हर तान गमक की आ रही है, हर तान में आ, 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 ये गमक जो आ रही है <clears throat> सुर साथ साथ में चिपक के जो चल रहे हैं आ, है ना, सब में गमक आई। अगर मैं चाहूँ तो मुझे सिंपल सीधी चान तान चाहिए तो है ना, क्योंकि thumri जब आप गाते हैं तो thumri में बड़ी नज़ाकत होती है। thumri गायकी में ये हैवी ताने नहीं होती है क्लासिकल की तरह। तो जब आप thumri गा रहे हैं तो नज़ाकत से गानी पड़ती है, है ना, तो वहाँ इतनी हैवी ताने नहीं होती है। तो गले का वजन जो है वो आपके हाथ में है कि कब देना है कब नहीं देना है, ठीक है। अब जैसे मैंने, हाँ अभी जो मैं बात कर रहा था कि मैं तीन ताल की एक एक्सरसाइज करवाता हूँ कि तीन ताल में हमारे जो वज़न आ रहे हैं वो चार वज़न आते हैं, है ना। एक तो एक पर आता है, एक पाँच पे आता है, एक नौ पे आता है, एक तेरह पे आता है। तो अब हमें दो टास्क करने हैं <clears throat> उनके वज़न बदलने के। पहला टास्क ये रहेगा, तीन ताल को सोलह बार हम बोलेंगे, सोलह मात्राएं हैं, सोलह बार बोलेंगे। दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा, ऐसे करके सोलह बार किसी भी लय में आप ले लीजिए जो आपकी कंफर्टेबल लय है, तेज़ या धीमी जैसी भी हो, सोलह बार बोलेंगे। लेकिन उसमें परिवर्तन क्या कहना है, ये टास्क वन है हमारा, ये सभी के लिए, सब कर सकते हैं, तीन ताल सबको बोलनी आती है, है ना, सीधी सी। और ये हर ताल में करना है, ये अप्लाई आप हर ताल में कर दीजिएगा। पहला क्या करेंगे हम, एक पर वजन देंगे, धा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा, और किसी मात्रा पे वजन नहीं आया। जब दूसरी बार ताल बोली तो दूसरी मात्रा पे वजन देंगे, धा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा।
वजन बदला है, स्पीड नहीं बदलनी चाहिए। ऐसा नहीं कि दो पे वजन दिया तो एक जल्दी से बोल दिया, या एक पे भी आ गया और दो पे भी आ गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। सिर्फ जिस पे आना चाहिए उसी पे आना चाहिए। तीसरी बार बोलेंगे तो तीसरी मात्रा पे वजन, धा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा। चौथी बार बोलेंगे चौथी मात्रा पे वजन, दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा, है ना। इसको आप पहले काउंटिंग में कर लीजिए, भले एक दो तीन चार में कर लीजिए, फिर दा दिन दिन दा बोलिएगा, है ना। मैं इसका डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखा देता हूँ, मैंने एक्सप्लेन तो कर ही दिया है कैसा है टास्क। इसको आप आराम से अपना अभ्यास कीजिए, नोट कर लीजिए और अब सुनाइएगा बाद में कभी। <clears throat> कैसा जा रहा है, एक कम लय में ही आपको इसी लय में सुनाता हूँ। दा दिन दिन दा दा दिन, और ये करते समय ताली लगाइए साथ में। जब ताली लगाएंगे तो इसका आपको मज़ा जो है वो महसूस होगा, क्योंकि तभी तो विपरीत जाएगा। ताली नहीं लगाओगे तो विपरीत किसके जाएगा? विपरीत जाने के लिए कुछ सामान साथ में चलना चाहिए, है ना। अभी मैं बोलूँगा और ताली लगाओगे तो हो सकता है ऑपोजिट जाए, क्योंकि आपका वो यहाँ लेटेंसी आती है ना वॉइस की, है ना। तो सिर्फ मेरी मेरी ताली के साथ सुन लीजिए, आप अपनी ताली लगाएंगे तो आगे पीछे हो जाएगा, ठीक है। दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता, है ना। ये आपने देखा मैंने जब दूसरा वजन दिया तो मेरी ताली के ऑपोजिट वजन पड़ा, ठीक है। तो ताली जो आप लगा रहे हैं वो तीन ताल वाली लगा लीजिए, जैसे चलती है दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा, है ना। इस तरह से आप लगाइए, ठीक है। दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन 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 दा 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 दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन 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 दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा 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 तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा, है ना। बड़ा इजी सा टास्क है, कुछ इसमें मुश्किल नहीं, एक एक करके वजन बदलने, ठीक है। तो ये आपने मेरे ख्याल से समझ लिया होगा, नोट कर लिया होगा। दूसरा टास्क हम ये लेंगे कि हमारी तीन ताल का जो वजन है वो एक, पाँच, नौ और तेरह पे आता है, ठीक है। अब इसका वजन बदलेंगे, पहले चार बार बोलनी होगी। टास्क टू में तीन ताल चार बार बोलनी होगी, जिसमें से पहली बार में बोलेंगे तो एक, पाँच, नौ और तेरह पर वजन देंगे। दूसरी बार जब तीन ताल बोलेंगे तो उसके अगले अगली मात्रा पर, यानी कि दो, छः और दस और चौदह, ठीक है। उसके बाद जब वजन देंगे तो उसकी और अगली मात्रा पे देंगे, कैसे, तीन, सात, ग्यारह और पंद्रह। उसके बाद जो चौथी और आखिरी तीन ताल बोलेंगे उसमें चार, आठ, बारह और सोलह पे वजन किस प्रकार से होगा, धा दिन दिन दा धा दिन दिन दा धा तिन तिन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा धा दिन दिन दा धा दिन दिन दा धा तिन ता ता दिन दिन दा धा दिन दिन दा दा दिन दिन धा दा तिन तिन ता ता दिन दिन दा धा दिन दिन दा, है ना। ये कुछ कुछ एक्सरसाइजेज हैं। आप लोग सोचेंगे ये एक्सरसाइजेज हम कहाँ परफॉर्म करेंगे भाई, हैं, कोई हमको यूनिक बोलेगा आ चलो भाई तीन ताल सुनाओ, है ना, हमें तो ये बोला जाएगा गाना सुनाओ, तो आप हमको गाना सिखाओ ना, ये क्यों सिखा रहे हो जो कोई पूछेगा ही नहीं, है ना। तो ऐसा नहीं है। एक्सरसाइजेज मैंने हमेशा कहा है कि प्रेजेंटेशन के लिए नहीं होती हैं, प्रेजेंटेशन तो अलग ही होती है, लेकिन उन प्रेजेंटेशन में बारीकियां, उसमें जो स्ट्रेंथ है वो आपकी एक्सरसाइजेज देती हैं। इसका बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल मैं हमेशा देता हूं। अगर <laughs> अगर एक लड़की को चार गुंडे छेड़ रहे हैं, ठीक है, और आपको कहा है कि जाके उन गुंडों को मारो और उसे बचाओ, तो वहां जाके आप पुशअप नहीं लगाओगे, वहां जाके आप अपना दंड बैठक नहीं करोगे, वहां जाके आप उसको मारोगे लड़कों को, है ना। तो ये सीधी बात है, वो आपकी प्रेजेंटेशन है, वो आपका शक्ति प्रदर्शन है, है ना। लेकिन वो शक्ति अर्जित कैसे हुई है, वो दंड बैठक लगा के ही हुई है, वो आपको मशीन वो चल के और वो दौड़ भाग करके ही हुई है। <laughs> ऐसा नहीं है वहां जाके बोला जाए इनको मारने के बजाय आप बोलो एक सेकंड में एक किलोमीटर की वो अपनी दौड़ लगा के आता हूँ क्योंकि उसी से शक्ति आती है। तो ऐसा नहीं होता है। शक्ति प्रदर्शन के लिए ये जो एक्सरसाइजेज हैं इनको नहीं करा जाता है। तो ये वही बातें हैं, आपको गाना गाने के लिए बोला जाएगा तो वहाँ आप तीन ताल नहीं सुनाओगे, लेकिन तीन ताल को इस तरह से रियाज करने से आपकी गायकी में परिवर्तन आएगा, गायकी में स्ट्रेंथ आएगी, स्टेमिना आएगा, बारीकियां आएंगी, ठीक है। तो ये वो वही सारी चीज़ें हैं। अगर उस तरह से, उस नज़रिए से, उस दृष्टिकोण से समझोगे, उस पर्सपेक्टिव से समझोगे तो अच्छे से इन एक्सरसाइजेस को करोगे, वरना बोर हो जाओगे, सीधी बात है। वरना यही लगेगा ना कि यार गाना गवाओ ना, कि तू तू क्या तू ही है मुझको बता दे चाहूँ मैं या ना, ये गवाओ सीधा, है ना। ये क्या बात हुई कि आप दा, दा दिन दिन दा गवा रहे हो और एक दो तीन चार गवा रहे हो, है ना। तो नोटेशन दे दो डायरेक्ट। तो वैसी क्लास नहीं है ये, और मैं आपको डायरेक्ट जो है प्रेजेंटेशन नहीं सिखा रहा हूँ, है ना। अगर मैं इंग्लिश आप सीखना चाहेंगे तो मैं ए बी सी डी से ही शुरू करूँगा, ना कि बोलूँगा कि चलो शुरू करो कि टू बी और not to be, Shakespeare का मोनोलॉग है मैकबेथ का, है ना। सीधा लिटरेचर से ही शुरू करूँ फिर मैं कि मैकबेथ ने जो प्ले लिखा था उसमें ही एक मोनोलॉग है उनका, उससे शुरू करो, या फिर मैं आपको सीधा पोएम सिखाना शुरू करूँ, तो ऐसा नहीं होता है, है ना। आपको जो बारीकियां हैं वो समझनी होगी, बेसिक समझने होंगे, ठीक है। तो ये टास्क आपने ले लिया होगा, ये आप कर सकते हैं।
अब क्योंकि वक्त की इतनी थोड़ा तकाजा है कि थोड़ी सी कमी है, इसीलिए मैं यहाँ पे सिर्फ चीज़ें बता रहा हूँ, आपसे वन ऑन वन चीज़ें ले नहीं रहा हूँ। कोशिश करेंगे नेक्स्ट टाइम हम जब मिलेंगे तो यही टास्क मैं चेक करूँगा, because these task need practice और नीड टाइम, है ना। वक्त लगेगा आपको इन सारी चीज़ों को करने में, तो अभी मैं वैसे भी बताऊंगा, आप करके मेरे को दिखा नहीं पाओगे, वक्त लगेगा ही, आपको टाइम देना ही है। तो हफ्ता भर प्रैक्टिस कर लो, नेक्स्ट क्लास में जब हम मिलेंगे तब मुझे सुना देना ये, है ना। एक एक करके मैं ये सारे टास्क मैं नहीं बताएं तो मुझे तो याद रहेंगी, है ना, याद दिला भी देना, लेकिन बाद में ऐसा नहीं, मैं कभी कभार भूल भी जाता हूँ, ठीक है। तो नेक्स्ट चीज़ें हम क्या करेंगे, अब यही चीज़ हम अलंकार में अप्लाई कर लेते हैं तो वजन आ जाएगा, जो मैं अभी आपको करवा रहा था कि जो खटका, ठीक है, कैसा जाएगा। सा, पहला सा पे वजन आया है और सारे गमा प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा, सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा। वही पहला टास्क जो मैंने दिया था ना, तीन ताल को सोलह बार बोलेंगे और हर बार वजन बदलते रहेंगे। यही काम यहाँ भी किया है, वही सोलह मात्राएं हैं, सारे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। तो एक एक करके एक एक पे वजन, पहली बार अलंकार गाया तो सा पे, दूसरी बार गाया तो रे पे, तीसरी बार गाया तो ग पे, चौथी बार में म पे, पा ध नी सा, फिर सा नी ध प म ग रे सा। ऐसे आपके सोलह वजन होने चाहिए, सोलह बार अलंकार गाते हैं तो कैसे जाएगा। <clears throat> आ सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प म ग रे सा सा रे ग म, है ना। अब देखिए मैं आपको बताता हूँ ये एक्सरसाइज कहाँ काम आती है, क्योंकि हमारा सबसे पहला जो सवाल आता है कोई भी चीज़ सीखते ही वो यही आता है कि काम कहाँ आएगी, है ना। ये नहीं कि उसको अप्लाई कर लें, उसको देख लें, उससे गले में अपने परिवर्तन महसूस कर लें, वो नहीं। हमारा पहला सवाल है कि ये तो ठीक है, ये काम कहाँ आएगा वो बताओ, है ना। तो काम कहाँ आता है वो भी मैं बता ही देता हूँ। जब आपने तीन ताल आपके साथ बजती है या कोई भी ठेका बजता है तो उसमें बड़ा परिवर्तन होता है। तबले वाला उसे सीधा सीधा नहीं बजाएगा, वो इलेक्ट्रॉनिक तबला नहीं है, वो मैनुअली आदमी बैठा है वहाँ पे, तो वो परिवर्तन कर करके बजाता है। वो जब तीन ताल बजाता है तो वो अलग अलग मात्राओं पे वजन देता है और तभी आप चूक जाते हो।
है ना, कि अरे ये क्या हो गया भाई, ये क्या दो की एक कर दी इसने, एक की दो कर दी, एक जगह गैप दे दिया, हम तो कंफ्यूज आ गए कि भाई कहाँ चल रहे थे और कहाँ आ गए, है ना। तो वो बड़ी समस्या होती है। तो वो नहीं होगी अगर आपने खुद इतने वजनों से उसकी प्रैक्टिस करी है तो तबले वाले को कंफ्यूज हो, हो जाएगा वो। आप ऐसा गाओ कि तबले वाला कंफ्यूज हो जा रहा है भाई कहाँ चल रहे थे, वो उसको, और फिर कंफ्यूज होगा तभी उसको आनंद आएगा अगर वो समझदार हुआ। नहीं बेवकूफ़ हुआ तो फिर वो भी कहेगा अरे तुम तो क्या वो आड़ा टेढ़ा गा रहे हो, तो गलत गा रहे हो भाई, बीट टू बीट चलो ना, क्या कर रहे हो, है ना। तो वो बेवकूफ़ों के लिए तो वैसे भी संगीत नहीं सीख रहे हैं हम, समझदारों के लिए सीख रहे हैं, खुद समझदार बनना चाहते हैं, ठीक है। तो उस तरह से आप रियाज करेंगे तो यही आपको वो चीज़ें उसमें समझ आ जाएंगी, ठीक है। <clears throat> अब अभी तो मैंने ये एक्सरसाइज आपको बड़ी you know clear cut बताई कि ऐसे ऐसे करना है। फिर इसे आप रैंडमली करेंगे। कैसे? रैंडम वजन देंगे किसी भी मात्रा पे। अब जैसे तीन ताल चल रही है, दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तीन तीन ता तेरे दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तीन तीन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा। रैंडम वजन दे रहे हैं और मल्टीपल वजन दे रहे हैं, ठीक है। ये बाद की एक्सरसाइज है, ये तब हो पाएगी ना जब एक एक करके वजन देने का अभ्यास किया होगा। कम लय में बताऊं तो दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तीन तीन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा दिन दिन दा दा तीन तीन ता ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा दिन दिन दा तीन तीन ता दिन दिन दा दा दिन दिन दा। आप देख रहे हैं बीच के तो बोल भी नहीं बोल रहा हूं मैं, और सिर्फ वजन वजन दे रहा हूं। इसी तरह बजाया जाता है, इसी तरह गवता है, इसी में आनंद आता है। आप देखेंगे ये शास्त्रीय संगीत की चीज़ें हैं, इससे दिमाग तैयार होगा, आप में क्षमता आएगी, आप में समझ आएगी। फिर भले ही फिल्मी गाना हो, गज़ल गाना हो, आपको बॉलीवुड गाना हो, अंग्रेजी गाना हो, रैप गाना हो, कुछ भी गाना हो, है ना। रैप में भी वो लयकारी होती है, क्योंकि अगर आपको बेलय से आप रैप गाएंगे तो वहाँ भी आपको इधर के उधर हो जाओगे, ठीक है। तो ये वहाँ काम आती है, और यही चीज़ सुर में भी जाएगी। प म ग म प ध प म ग म प म ग रे सा, है ना। रैंडम वजन दिए, प म ग म प ध प म प म ग म ग रे सा सा प म प ग म प ध नि सा प म प ग म ध नि सा नि ध प म ध प म ग म प ग प म प ग म ध ध प म प ग म प नि नि ध प म प ग म प ध प म ग रे सा। ये बल है, ये झड़प है, है ना। ये वो गायकी है जो आपको यूनिक बनाती है, वरना तो प म ग म प ध प म प म ग म प नि नि ध प म ध प म ग म प म ग म ग रे सा, ये तो कोई भी कर सकता है, है ना। ऐसे तो कोई भी गा लेगा, इसमें आभूषण कहाँ है, खूबसूरती कहाँ है। प म ग म प नि नि ध प म ध प म ग म प म ग म ग रे सा सा प म प ग म ध नि सा नि ध प म ध प म ग म प म ग रे सा आ ए रे, है ना। तो ये सारी चीज़ें तब आएंगी, और ये चीज़ अलंकार में भी अप्लाई होगी। रैंडम वजन आप देंगे, हर अलंकार में होगा। तीसरा अलंकार गाते हैं तो आ, ऐसे जब तक गाते रहेंगे तो गले में हरकत नहीं आएगी। ये चीज़ की तासीर, इसका असर तब होता है जब इसे उस ढंग में रियाज किया जाता है, है ना।
वही खटका जो अभी हमने सिंगल सिंगल दिया था, उसकी पोजीशन देखिए कैसे बदल गई। और यही चीज़ बजाने में भी है, ऐसा नहीं है कि ये सारी चीज़ें गाने के लिए बता रहा हूँ, ये संगीत के कंसेप्ट्स हैं, इसे कहीं भी अप्लाई किया जा सकता है। आप तबला वादन कर रहे हैं, आप कथक नृत्य कर रहे हैं, आप Harmonium वादन कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें अप्लाई होती है। अब देखिए Harmonium पे भी बजा रहा हूँ तो ठीक है, सारे वजन दे दे के बजाय, तो ये वजन जब चलेंगे और ये विपरीत वजन जब चलेंगे और जब समय आएगा फिर फिर देखिएगा आनंद क्या होता है। ठीक है, तो ये कुछ कुछ चीज़ें हैं संगीत के बारे में, कुछ कुछ चीज़ें हैं शास्त्रीय संगीत के, बहुत बेसिक्स हैं। अगर आप इनको, ये एक्सरसाइजेज हैं, ये तकनीकें हैं, अप्लाई कर लेते हैं। ये सारा एक ही टॉपिक था, खटका आपको कैसे देना है, वजन आपको कैसे देना है गायकी में भी, और इसी से वो चीज़ें बारीक जो चीज़ें हैं ये इसी से पैदा होती हैं गले में। ठीक है, तो मेरे ख्याल से ये तो टॉपिक हो चुका है आज का, है ना। इस पर और कुछ बातचीत करने की और ज़रूरत है नहीं। अब ज़रूरत है तो आपके अभ्यास की, तो आप अभ्यास कीजिए और जब अगली क्लास में जुड़ते हैं तो मुझे सुनाइएगा कि किसने क्या तैयार किया। संगीत उसी का है जिसने किया है, वरना नहीं है, है ना। करने वालों का है ये, करत की विद्या है, बातों की विद्या नहीं है। मेरी बातें सुनकर ये लेक्चर अटेंड करके आपको लग रहा है संगीत आ जाएगा तो बिल्कुल नहीं, ये मुमकिन नहीं है, है ना। करना पड़ता है, मुश्किल होती है, करना पड़ता है, आदत बनानी पड़ती है, तब जाके होता है। घिसना पड़ता है, बेमन करना पड़ता है, है ना। किसका मन होता है रेगुलर रियाज करने का, रेगुलर अभ्यास करने का, है ना। तकलीफ होती है तब भी करना पड़ता है। जब करोगे तो घिस घिस के फिर जाके वो शार्पन होता है, है ना। एक बार में घिसने से कोई भी जेवर शार्पन नहीं होता है, उसको घिसना पड़ता है बार बार, धीरे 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 घिस घिस के छोटी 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 बारीकियाँ उसमें इंप्रूव होती हैं और फिर जाके आता है, है ना। और समस्याएं कभी ख़त्म नहीं होती, समस्या एक के बाद एक आएगी। आज ये अलंकार गाने में तकलीफ हो रही है, कल दूसरा गाने में होगी, फिर तीसरी चीज़ में तकलीफ होगी। लेकिन उन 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 प्रॉब्लम से जूझने का, उनसे उनको हल करने का जो जज्बा है वो आपके अंदर पैदा हो जाता है, वो समझ, वो अक्ल पैदा हो जाती है, है ना। मुनीर नियाज़ी साहब का एक शेर है कि एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको। दरिया यानी एक रिवर, है ना, यानी मेटाफरिकली बोलें तो एक और अड़चन, एक और प्रॉब्लम मेरी ज़िंदगी में आई। एक और दरिया का सामना था मुनीर मुझको, मैं एक दरिया के पार उतरा तो मैंने देखा।
यानी अभी अभी मैं एक दरिया के पार उतरा हूँ, उसको जूझ कर उससे निकल के आया हूँ और मेरे सामने एक और दरिया है, यानी एक और प्रॉब्लम आके खड़ी हो गई। तो प्रॉब्लम्स कभी नहीं खत्म होने वाली हैं, आपके ये अलंकार चलते रहेंगे, नई नई चीज़ें आती रहेंगी, नई नई अड़चनें आती रहेंगी, लेकिन उन दर, उस दरिया को पार आप ही को करना है, उसको तैर के आप ही को निकलना है, है ना। कुछ दिन पहले एक महिला से बात हो रही थी ऐसे ही ऑनलाइन क्लास में, तब उन्होंने बोला कि बड़ी इतना टाइम हो गया है मुझे करते करते, कुछ भी नहीं हो रहा है, है ना, तो पता नहीं कब हो जाए। ऐसा किसी को नहीं पता होता कि कब संगीत आ जाता है, वो सेंस आपके अंदर डेवलप हो जाता है। तो तब मैंने उन्हें अहमद फराज का एक शेर सुनाया था। ये जो पोइट्री है, ये जो शेर हैं, ये आपको संगीत में भी मदद करते ही हैं, आपकी पोएटिक सेंस जो है वो डेवलप करते हैं, क्योंकि गानों में पोइट्री के अलावा कुछ नहीं है अगर आप अच्छे गानों को गाते हैं तो, है ना। तो पोइट्री की भी सेंस डेवलप करेंगे और आपको चीज़ों के लिए मोटिवेट भी करेंगे। तो उस अहमद फराज का कुछ ऐसा शेर था कि किसी को घर से निकलते ही मिल गई मंजिल, किसी को घर से निकलते ही मिल गई मंजिल, कोई हमारी तरह उम्र भर सफ़र में रहा। कि उम्र भर हम सफ़र करते रहे और हमें मंजिल नहीं मिली, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी नसीबदार थे कि वो बस निकले घर से और उन्हें मंजिल मिल गई। तो ऐसा भी होता है, किसी को घर से निकलते ही मिल गई मंजिल, कोई हमारी तरह उम्र भर सफ़र में रहा। ये अहमद फराज का शेर है। तो ये सारी चीज़ें आपको फेस करनी पड़ेंगी संगीत में, ऐसा होगा, आपके मन में ये अड़चने आएंगी, ये ये सवाल, ये शंकाएं जो हैं, ये डाउट जो हैं आपको परेशान करेंगे कि कब तक आ जाएगा, कहाँ पहुँचना है, कितनी देर लगेगी और और कितना करना पड़ेगा। क्या रियाज कभी ख़त्म हो सकता है? कर रहे हैं, चार साल हो गया करते करते, क्या अब भी रियाज करना पड़ेगा, क्या और सीखना पड़ेगा? तो ये सारी चीज़ों का कोई एंड नहीं है, कोई पार नहीं है, लेकिन एक ही चीज़ है, वो है समर्पण। अगर आप फुल डेडिकेशन से समर्पित होकर सिर्फ संगीत को आनंद के लिए सीखें, कोई और मकसद ना रखें, तो मेरे ख्याल से संगीत आपको आ जाएगा। हम संगीत को सीखने के मकसद जो हैं हमारे, उसमें क्लियर नहीं होते हैं। हमें मकाम चाहिए, हमें कहीं पहुंचना है, हमें मशहूर होना है, हमें शोहरत चाहिए, हमें दौलत चाहिए, इसी संगीत से, हमारी कला से, तो नहीं होगा। अगर आपका मकाम मकसद है, यानी मोटिव आपका ये सारी चीज़ें पाना है, तो संगीत नहीं मिलेगा आपको। संगीत उसी इंसान को मिलता है, सच्चा संगीत की बात कर रहा हूं मैं यहाँ, यहाँ मैं दो चार दिन की शोहरत की बात नहीं कर रहा हूं, मैं फेम की बात नहीं कर रहा हूं कि मशहूर हो जाओगे आप तुरंत के तुरंत, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूं। मैं प्योर गहराई वाले संगीत की, सच्चे संगीत की, जिसे जहां कहते हैं कि संगीत ईश्वर है, मैं उस संगीत की बात कर रहा हूं। मैं सच्चिदानंद की बात कर रहा हूं, यानी सच्चे आनंद की, है ना। मैं इसको स्पिरिचुअलिटी से अगर आप बोलें या गहराई से जोड़ने की बात बोलें, जिससे आनंद मिलता है, जिससे रूह हमारी सुकून में जाती है, वही मकसद है। आप लोगों ने संगीत सीखना ही इसलिए शुरू किया था। आप में से कोई मेरे ख्याल से यहाँ ऐसा नहीं होगा जिसने संगीत इसलिए शुरू किया था कि उसे बड़ा, बहुत बड़ा स्टार बनना है। नहीं, उसका अगर एकदम रूट में जाओगे तो कहीं ना कहीं आपका यही था सभी का कि मज़ा आता है भाई गाना गाने में, गाना सुनने में मज़ा आता है, आनंद मिलता है, लुत्फ है इसमें ऐसा कि ऐसा सुकून है जो कहीं नहीं है ना, ऐसी तसल्ली है इसमें जो जीवन से जितनी सारी परेशानियां हमें होती हैं वो सारी छोड़ के जब हम संगीत करने लगते हैं तो वो सब भूल जाते हैं हम।
तो उसको बरकरार रखें सीखते समय भी। सीखते समय ये ना भूल जाएं कि अरे यार अलंकार that scale कब होंगे, कब राग पे आएंगे, कब गाना गाने को मिलेगा। ये सारी चीज़ें अगर, ये सारे सवाल अगर आपके दिमाग में चलते रहे कि कब, क्यों, कैसे, ये सारे सवाल आपको अगर मोटिवेट कर रहे हैं तो बढ़िया है। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि ये अगर सारी आपकी ललक, लालसा और जिज्ञासा है तो तो बढ़िया बात है, यानी क्यूरियोसिटी है, आपका इंटरेस्ट है, आप चाहते हैं कुछ चीज़ जानना चाहते हैं तो तो आ जाएंगे ये सारे सवाल, आपको हल मिलेंगे, इनके जवाब भी मिलेंगे, अनुभव मिलेगा, आप आ जाओगे। लेकिन यही अगर अड़चन पैदा करते हैं, यही आपकी शंकाएं हैं, डाउट्स हैं कि यार क्या है यार, कब तक करना पड़ेगा या और कितना है ना, और वो है अगर मन में तो नहीं आएगा। और ये चीज़ मैंने हमेशा बोली है कि इसको मटेरियलिस्टिक मत बनाओ, यानी इसमें मटेरियल इकट्ठा मत करो, ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट मत बढ़ाओ कि मुझे पचास अलंकार आ जाएं, सौ रागे आ जाएं, पचासियों गाने आ जाएं तो मुझे अच्छा संगीत आता है, ये मत मन में रखना। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जिनको लालच होता है संगीत का, वो जो लालच रखते हैं उनको भी कुछ नहीं आता है। लालसा रखो, लालच नहीं, है ना। लालसा यानी कोई चीज़ जानने की इच्छा, बहुत तीव्र इच्छा है कि यार ये मुझे जानना है, वो करो। <clears throat> ये नहीं कि इकट्ठी करनी है मुझे और आपको लग रहा है इकट्ठी करके आ जाएगा संगीत, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, है ना। आप ये सोचो कि मैं भाई जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा रागें कर लूँ तो कुछ हो जाएगा, कुछ भी नहीं होगा। कितने ही रागें कर लेना, संगीत अधूरा रहेगा। ऐसे बहुत लोग हैं, मैंने देखे हैं, मेरी लाइफ में एक्सपीरियंस किए हैं, मैंने संगीत वालों से मिला हूँ, बरसों से संगीत सीख रहे हैं, है ना, और उन्होंने कुछ नहीं किया इकट्ठा करने के सिवा। डायरियां भर रखी हैं बंदिशों से, तानों से, चीज़ों से, अलंकारों से डायरियां भर रखी हैं। संगीत लिखित तो है ही नहीं, प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है। प्रैक्टिकल कितना किया आपने? इतना सा किया है, लेकिन वो सब पे भारी पड़ता है जिन्होंने इकट्ठा कर रखा है उन पर, है ना। तो ये कुछ चीज़ें हैं, जानिए समझिए। अब मेरी एक और क्लास है नौ बजे, तो उसके लिए मैं थोड़ा विश्राम ले लूँ, रेस्ट ले लूँ, घंटे भर से बोल ही रहा हूँ यहाँ मैं, ठीक है। तो आप सभी से विदा लेता हूँ और उम्मीद करता हूँ नेक्स्ट क्लास में आप सभी लोग आएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे, नए आएँ बिल्कुल स्वागत है उनका, लेकिन पुराने भी आएँ। पुराने आएंगे तो कुछ नई चीज़ें हम जानने को मिलेगी, कुछ बातें हो जाएंगी, है ना। और एक चीज़ की माफ़ी है, पहले ही मैंने पहले भी मांगी और अभी भी मांगूंगा कि मैं सभी से बात नहीं कर पाया आज, वन ऑन वन मैंने किसी के सवाल नहीं लिए, किसी से बातचीत नहीं करी, उसकी एक माफ़ी है। वो हम हर क्लास में करते ही हैं, ज़्यादातर करते ही हैं। तो मैंने सोचा इस क्लास को थोड़ा सा अलग बनाया जाए, इसमें कुछ चीज़ें आपको दी जाएँ जिसका आप अभ्यास कर सकें, है ना। तो I hope आपने वो सारी चीज़ें नोट करी होंगी, ध्यान में होंगी आपकी। मैं चाहूँगा कि आप नेक्स्ट क्लास में मुझे सुनाएं, ठीक है। सभी को शुक्रिया, सभी से विदा लेता हूँ। मिलते हैं अगले अगले शनिवार को या फिर कभी और भी।